Hello दोस्तों, मेरा नाम है आनंद और आप देख रहे हैं the commerce tutor. आज के इस वीडियो में हम Final Accounts की जो अपनी टॉपिक डिस्कस कर रहे थे उससे रिलेटेड एक और प्रैक्टिकल क्वेश्चन करेंगे, ये वाला। और ये इंस्टीट्यूट की मैट का क्वेश्चन नंबर वन है प्रैक्टिकल क्वेश्चंस के पार्ट का, ठीक है ना। तो चलो इसको एक बार पढ़ लेते हैं। From the following particulars extracted from the books of Ganguly, prepare trading and profit and loss account and balance sheet as at thirty first March 2020 after making the necessary adjustments. तो मिस्टर गांगुली के बुक्स में हमको Final Accounts बनाने हैं 31 मार्च 2020 को, ठीक है ना। तो क्या क्या फिगर्स दिए हुए हैं देखो यहाँ पर, गांगुली का कैपिटल है, और याद रखना ये कोई ट्रायल बैलेंस नहीं है, आपको ऐसे ही हैफेजेड वे में यहाँ पर सारे फिगर्स जो हैं वो दिए हुए हैं। गांगुली का कैपिटल है, स्टॉक है, सेल्स है, सेल्स रिटर्न है, purchase, purchase return, carriage, rent, salaries. इसके बाद नीचे आ जाएंगे, यहाँ पर है sundry debtors, sundry creditors, loan from Dena bank, interest paid, printing stationery, advertisement. और इधर आपका इस साइड में है interest cash with traders bank, ये कैश एट बैंक है। Discount received, investment at five percent. तो इन्वेस्टमेंट्स जो हैं ये ओपनिंग डेट में है एक चार दो हज़ार उन्नीस में, और इनमें इंटरेस्ट की रेट पाँच परसेंट है। ओके, फर्नीचर है ओपनिंग डेट पे, discounts allowed, general expenses, audit fees, fire insurance premium. इसके बाद क्या है, travelling expenses, postage and telegram, cash in hand, deposits at ten percent. कुछ डिपॉजिट्स भी हमने कहीं पर करा रखे हैं जिस पर टेन परसेंट इंटरेस्ट हमको मिलता है। अब ये डिपॉजिट्स हमने करा रखे हैं या किसी और ने हमको पैसे दिए हैं डिपॉजिट्स और हमको इस पर टेन परसेंट इंटरेस्ट देना, ये चीज़ कैसे समझनी है? तो यहाँ पर डेबिट लिखा हुआ है, डिपॉजिट्स डेबिट मतलब डेबिट हमारा एसेट होता है, तो डिपॉजिट्स डेबिट मतलब हमने किसी के पास अपना पैसा डिपॉजिट कराया है और वो हमको दस परसेंट इंटरेस्ट इस पर देता है। उसके बाद आखिरी आइटम है ड्राइंग्स, ठीक है। अब एक बार एडजस्टमेंट्स पढ़ लेते हैं, और एडजस्टमेंट्स पढ़ने के साथ साथ हम क्या करेंगे, जो भी आइटम्स के अगेंस्ट में हमको एडजस्टमेंट मिलेगी उसमें हम ऐसा डॉट लगाते हुए चलेंगे, ठीक है। तो आओ देखते हैं एडजस्टमेंट्स में क्या बोला हुआ है। सबसे पहला, value of stock as on thirty first March दो हज़ार बीस is three lakh ninety three thousand. तो ये अपना क्या हो गया, क्लोजिंग स्टॉक, ठीक है ना, ठीक है, इसमें तो कोई डाउट नहीं है। This includes goods returned by customer on thirty first March 2020 to the value of rupees fifteen thousand for which no entry has been passed in the books. अब यहाँ पर ध्यान से सुनो क्या बोला है। क्लोजिंग स्टॉक जो है वो तीन लाख तिरानवे हज़ार रुपये का है, इसमें एक गुड्स है जो एक कस्टमर ने हमको रिटर्न किया था 31 मार्च 2020 को। तो कस्टमर ने जो गुड्स रिटर्न किया था ये हमने क्लोजिंग स्टॉक में ऑलरेडी रिकॉर्ड कर लिया है, तो क्लोजिंग स्टॉक के फिगर में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम कहाँ है, गुड्स रिटर्न की कोई एंट्री पास नहीं हुई थी। तो इसका भी हम कैसे करेंगे, देखो गुड्स रिटर्न की एंट्री पास नहीं हुई थी मतलब गुड्स रिटर्न का एंट्री क्या होना चाहिए था, सेल्स रिटर्न डेबिट होना चाहिए था और डेटर्स जो है वो कम होना चाहिए था, क्रेडिट होना चाहिए था। तो सेल्स रिटर्न जो है, सेल्स से आपको माइनस करके दिखाना पड़ता है, तो यहाँ पर जो सेल्स है ये वाला, इसमें एक एडजस्टमेंट होगा, ठीक है ना। और डेटर्स जो है, डेटर्स कहाँ दिख रहे हैं मुझे, डेटर्स, ये डेटर्स में भी यहाँ पर एक एडजस्टमेंट होगा। अच्छा चलो आगे बढ़ते हैं। दूसरा क्या है, purchases include furniture purchased on first January 2020 for rupees ten thousand. तो फर्स्ट जनवरी 2020 को एक फर्नीचर परचेज किया था, वो परचेज में घुसा हुआ है, तो परचेज में एक एडजस्टमेंट होगा और ये फर्नीचर जो है इसमें भी एक एडजस्टमेंट होगा। ओके चलो ये हो गया हमारा। उसके बाद depreciation should be provided on furniture at ten percent per annum, ये वर्ड लिखा हुआ है, ध्यान रखना। और साल के बीच में आपने एक फर्नीचर परचेज किया है तो काफ़ी इंटरेस्टिंग एक एडजस्टमेंट है, देख लेंगे हम लोग इसको। तो फर्नीचर जो है इसमें भी एक और ठीक डेप्रिसिएशन का दो एडजस्टमेंट्स होगा यहाँ पर, ठीक है। इसके बाद देखो, the loan account from Dena bank in the books of Ganguly appears as follows. तो यहाँ पर आपको देना बैंक से जो लोन हमने लिया है ना, ये वाला जो अकाउंट आपको बना के दिखाया, ये है लोन अकाउंट, ठीक है, ये डेबिट और ये क्रेडिट। अब ध्यान से देखना इस लोन अकाउंट में एक चार दो हज़ार उन्नीस को ओपनिंग बैलेंस था लोन अकाउंट का पचास हजार, ठीक है, ये दिखाई दे रहा है आपको, यानी कि साल के शुरुआत में हमारा लोन कितने का था, पचास हजार का। ओके, फिर देखो क्लोजिंग डेट पे, ये जो क्लोजिंग डेट है उस दिन लोन का बैलेंस कितना हो गया, एक लाख। और हमारे यहाँ पर जो फिगर्स दिए हुए हैं ऊपर, ट्रायल बैलेंस जो दी हुई है, जो भी कह लो आप, फिगर्स दिए हुए हैं यहाँ पर, ट्रायल तो है नहीं है, सिर्फ फिगर्स। देखो यहाँ पर भी लोन फ्रॉम देना बैंक में एक लाख रुपए का फिगर जो है वो दिया हुआ है, क्लोजिंग फिगर, ठीक है ना। यहाँ अकाउंट में भी आपको क्लोजिंग फिगर में एक लाख दिखा रहा है। अब बीच में शुरू में पचास हज़ार था और अंत में एक लाख हो गया, यानी कि बीच में आपने पचास हज़ार का और एडिशनल लोन उठाया होगा। तो यहाँ पर देखो ये जो है बाय बैंक आपको जो दिखाई दे रहा है, ये पचास हज़ार का आपने और एडिशनल लोन जो है बीच में उठाया, ठीक है। अब ये किस दिन उठाया, देखो इकतीस मार्च 2020, बिल्कुल लास्ट डेट को उठाया। यहाँ पर मैं लिख देता हूँ last date of the year. अब ये चीज़ आपको इंटरेस्ट कैलकुलेट करते समय हेल्प करेगी, क्योंकि इंटरेस्ट कैलकुलेट करते समय ये वाले पोर्शन पे एक्चुअली कोई इंटरेस्ट होगा नहीं, क्योंकि ये अपने लास्ट दिन उठाया है इकतीस मार्च को, तो इस पे तो कोई इंटरेस्ट होगा नहीं, जो भी होगा पूरा इस ऊपर वाले पचास हज़ार के ऊपर ही होगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। अच्छा, ये जो अपनी एडजस्टमेंट है ये आपका लोन फ्रॉम देना बैंक में, यहाँ नहीं, इंटरेस्ट पेड जो है इसमें शायद कोई एडजस्टमेंट होगी, और लोन फ्रॉम देना बैंक में भी एक डॉट लगा के रख लेते हैं, ठीक है। Sundry debtors include rupees twenty thousand due from Robert and sundry creditors include ten thousand due to him. तो देखो ये ना म्यूचुअल डेटर्स और क्रेडिटर्स का केस है। इसमें क्या होता है कि एक ही बंदे को आपको कुछ पैसे देने भी हैं और एक ही बंदे से, उसी बंदे से आपको कुछ पैसे लेने भी है, तो आप दोनों में से जो भी शॉर्ट अमाउंट है उसी को एडजस्ट करोगे, ठीक है। इसकी डिस्कशन हम प्रॉब्लम को करते समय करेंगे। एक एडजस्टमेंट आपकी डेटर्स में होगी और एक क्रेडिटर्स में होगी, ठीक है ना। तो इसको जो है एक बार डेटर्स और क्रेडिटर्स को मार्क कर लेते हैं।
यहाँ डेटर्स को मार्क कर लिया और यहाँ क्रेडिटर्स को मार्क कर लिया, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, interest paid include three thousand paid to Dena bank. तो यहाँ पर इंटरेस्ट जो है पेड में यहाँ पर हमने ऑलरेडी एडजस्टमेंट जो है वो लगा के रखा है, देख लेंगे इसको क्या करना है, ठीक है। आ, उसके बाद क्या है देखो सातवां point, interest received represents rupees one thousand from the sundry debtors and the balance on investments and deposits. अब क्या होता है, जो भी इंटरेस्ट आपने रिसीव किया है, यहाँ पर देखो आ, अपने जो फिगर्स हैं इसमें देखो ये सात हज़ार दो सौ पचास रुपये का जो आपने इंटरेस्ट रिसीव किया ना, इसमें एक हज़ार रुपये जो है वो आपने किसी डेटर से रिसीव किया है, एक हज़ार रुपये किसी डेटर से रिसीव किया है। हो सकता है कि कोई डेटर जो है आपका लेट से पेमेंट दे रहा हो और लेट से पेमेंट देने के कारण अब आपने उसको बोला हो कि देखो मैं तो सिर्फ ऐसे पेमेंट लूंगा नहीं, आपने बहुत लेट कर दिया, आपको इंटरेस्ट के साथ देना होगा। तो किसी डेटर ने हमको हज़ार रुपये इंटरेस्ट दिया, वो हमने इंटरेस्ट रिसीव किया है और बाकी जो है टोटल वहाँ पर सात हज़ार दो सौ पचास था, कितना था, सात हज़ार दो सौ पचास था शायद, देख लेते हैं एक बार। हाँ देखो यहाँ पर सात हज़ार दो सौ पचास है, सात हज़ार दो सौ पचास से एक हज़ार घटा दोगे तो आ जाएगा आपका छः हज़ार दो सौ पचास। तो छः हज़ार दो सौ पचास रुपया जो है वो इन्वेस्टमेंट्स और डिपॉजिट्स पे हमको मिला है, ठीक है, इन्वेस्टमेंट्स डिपॉजिट्स था हमारा ऊपर। अब आगे देखो, provide for interest payable to Dena bank and for interest receivable on investments and deposits. इसका मतलब क्या है कि जो भी इंटरेस्ट हमने देना बैंक को अभी पे करना है, हमारा आउटस्टैंडिंग है, उसकी एंट्री लेनी पड़ेगी। प्रोवाइड फॉर मतलब उसका अकाउंटिंग करना पड़ेगा, ठीक है। और जो भी इंटरेस्ट हमारा रिसीवेबल बन रहा है इन्वेस्टमेंट्स एंड डिपॉजिट्स पे, मतलब जितना हमको मिल गया, यहाँ पर देखो लिखा है सेवेंथ पॉइंट में, interest receive represents one thousand from sundry debtors and balance on investments and deposits. इसका मतलब हमको कुछ तो इन्वेस्टमेंट्स एंड डिपॉजिट से इंटरेस्ट मिला है, लेकिन पूरा शायद नहीं मिला है, जितना हमारा ड्यू है उतना शायद नहीं मिला है। तो जितना हमको मिलना चाहिए था पर नहीं मिला, उसकी अकाउंटिंग हमको कर लेनी पड़ेगी, ठीक है। तो ये चीज़ भी हम कर लेंगे। और नौवां और आखिरी एडजस्टमेंट है make provision for doubtful debts at five percent. तो हमको सन्ड्री डेटर्स पे प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स बनाने हैं। No provision is needed to made for deposits. तो हमारे जो डिपॉजिट्स हैं यहाँ पर बताए हुए थे एक लाख के थे शायद, ये जो डिपॉजिट्स थे हमारे, इस पे हमको कोई प्रोविजन करने की जरूरत नहीं है। डेटर्स पे, तो डेटर्स पे एक दाग जो है लगा लेते हैं। अब देखो यहाँ पर प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स का कोई भी ओपनिंग बैलेंस नहीं है, यानी कि हमारे पास ओपनिंग डेट में कोई प्रोविजन नहीं थी, तो हमको सिर्फ सिंपल क्लोजिंग डेट में प्रोविजन बनाना है, हमको प्रोविजन की अकाउंट वगैरह खोलने की इसमें कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो चलो इसको सॉल्व करना जो है वो स्टार्ट करेंगे। अब देखो फॉर्मेट जो है मैंने यहाँ पर बना रखी है, ये ट्रेडिंग अकाउंट है, यहाँ पर नीचे जो है ये आपका इतना जो पार्ट है ये प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट है, और नीचे आपको यहाँ पर बैलेंस शीट दिख जाएगा, ठीक है। तो चलो एक एक करके जो है सारी एंट्रीज को यहाँ पर डालना चालू करते हैं। तो सबसे पहले गांगुलीज कैपिटल अकाउंट, ओके एक सेकेंड रुकना, ये गांगुली's कैपिटल अकाउंट को हम पोस्ट करेंगे, पाँच लाख चालीस हज़ार पाँच सौ रुपये का हमारा कैपिटल है। तो आ जाते हैं यहाँ पर बैलेंस शीट में, बैलेंस शीट के यहाँ पर हमको कैपिटल लिखना है, अमाउंट है इनर कॉलम में लिखेंगे पाँच लाख चालीस हज़ार पाँच सौ, ठीक है, ये हो गया। ये स्टॉक एज ऑन एक चार दो हज़ार उन्नीस दो लाख चौंतीस हज़ार का ये अपना ओपनिंग स्टॉक है। तो ओपनिंग स्टॉक को आप कहाँ लिखते हो, ऑब्वियसली ट्रेडिंग अकाउंट में। यहाँ पर आप लिखोगे ओपनिंग स्टॉक और यहाँ आउटर कॉलम में सीधे, क्योंकि कोई एडजस्टमेंट नहीं है, ठीक है। इसके बाद देखो सेल्स है हमारा, एक एडजस्टमेंट है तो इनर कॉलम में लिखेंगे। एक्चुअली सेल्स रिटर्न को भी इससे एडजस्ट करना पड़ेगा, तो दो एडजस्टमेंट्स हो गए। तो fourteen lakh forty eight thousand का हमारा सेल्स है। तो आ जाते हैं ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड में, यहाँ देखो सेल्स अमाउंट इनर कॉलम में लिख दिया fourteen lakh forty eight thousand, ठीक है। अब सेल्स रिटर्न जो है फोर्टी थ्री थाउजेंड की, इसको सेल्स से हमको माइनस करके दिखाना है। तो सेल्स रिटर्न जो है वो सेल्स से आप लेस करोगे और यहाँ पर अमाउंट जो है वो लिख दोगे फोर्टी थ्री थाउजेंड, ये भी हो गया। परचेज जो है ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट साइड में आएगा बारह लाख पंद्रह हज़ार पाँच सौ, एडजस्टमेंट है इसलिए इनर कॉलम में लिखेंगे। तो यहाँ पर, अ, परचेज जो है ये बारह लाख पंद्रह हज़ार पाँच सौ, ओके। अब परचेज रिटर्न हमारा ट्वेंटी नाइन थाउजेंड का है, तो परचेज रिटर्न को परचेज से घटा के दिखाएंगे, तो यहाँ पर लेस परचेज रिटर्न ये ट्वेंटी नाइन थाउजेंड, ठीक है। कैरेज इनवर्ड्स डायरेक्ट एक्सपेंसेस है, याद रखना कैरेज इनवर्ड डायरेक्ट एक्सपेंसेस है, तो कहाँ पर आएगा, ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट साइड में आएगा, ठीक है ना। तो आ जाओ यहाँ पर नीचे जो है कैरेज इनवर्ड, यहाँ डायरेक्ट आउटर कॉलम में हम फिगर जो है लिख देंगे, ओके। उसके बाद रेंट, रेंट हमारा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस है अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पर प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में आ जाते हैं, अ, यहाँ पर टू रेंट और डायरेक्ट आउटर कॉलम में अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ हमने लिख दिया, ओके। अब सैलरीज, सैलरीज भी देखो, अ, फोर्टी सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड जो है ये हमारा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस है, तो सैलरीज भी हमने यहाँ पर लिख दिया, कोई एडजस्टमेंट नहीं है इसलिए सीधे आउटर कॉलम में लिख रहे हैं, ओके। अब नीचे बढ़ते हैं, सन्ड्री डेटर्स, सन्ड्री डेटर्स हमारे कितने के हैं, एक लाख बीस हज़ार के, ओके। ये सन्ड्री डेटर्स एक लाख बीस हज़ार के हैं, लेकिन दो तीन एडजस्टमेंट्स हैं, तो इसको बैलेंस शीट में लिखना पड़ेगा। यहाँ पर बैलेंस शीट में आ जाते हैं, सन्ड्री डेटर्स जो है यहाँ लिख देते हैं और इनर कॉलम में इसका अमाउंट हमने लिख दिया, ठीक है। इसके बाद सन्ड्री डेटर्स हो गया हमारा। इसके बाद सन्ड्री क्रेडिटर्स, सन्ड्री क्रेडिटर्स कितना है, सेवेंटी फोर थाउजेंड, इसमें भी एक एडजस्टमेंट है, तो सन्ड्री क्रेडिटर्स जो है यहाँ, यहाँ लिख देते हैं और एडजस्टमेंट है इसलिए इनर कॉलम में फिगर हमने लिख दिया, ओके। उसके बाद सन्ड्री क्रेडिटर्स के बाद loan from Dena bank, loan from Dena bank बारह परसेंट, ये एक लाख रुपए का है, ठीक है, तो इसको भी अपने को लिखना पड़ेगा। तो यहाँ लिख देते हैं लोन फ्रॉम देना बैंक और यहाँ पर इसको एक बार इंटरनल कॉलम में रखते हैं क्योंकि इसमें कुछ इंटरेस्ट का हमारा एडजस्टमेंट है, ओके।
उसके बाद देखो इंटरेस्ट पेड, इंटरेस्ट पेड हमारा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस है, एडजस्टमेंट है, इनर कॉलम में लिखेंगे चार हज़ार पाँच सौ। तो पीएल अकाउंट में चले आते हैं, यहाँ पर हमारा इंटरेस्ट पेड जो है इसको लिख देंगे इनर कॉलम में चार हज़ार पाँच सौ। हो गया हमारा काम। प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी सत्रह हज़ार का है, पीएल अकाउंट में लिख देंगे फटाफट प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी। यहाँ पर थोड़ा सा स्पेस छोड़ दिया क्योंकि इंटरेस्ट पेड में हमारा एडजस्टमेंट है, डायरेक्ट आउटर कॉलम में लिख दिया, ठीक है। एडवर्टीजमेंट छप्पन हज़ार का है, इसको भी लिख देते हैं फटाफट। एडवर्टीजमेंट जो है छप्पन हज़ार का अपना आ गया। अब इधर देखो क्या आइटम्स हैं। इंटरेस्ट रिसीव्ड अपना कितना है, साढ़े सात, सात हज़ार दो सौ पचास। तो इंटरेस्ट रिसीव्ड जो है ये हमारा इनकम होगा, तो इसको यहाँ लिखना पड़ेगा हमको इंटरेस्ट रिसीव्ड। यहाँ ऊपर थोड़ा सा स्पेस ग्रॉस प्रॉफिट के लिए छोड़ दिया और इनर कॉलम में लिखेंगे क्योंकि यहाँ पर एडजस्टमेंट्स हैं, ठीक है ना। अच्छा, cash with traders bank limited चालीस हज़ार का, तो ये बैलेंस शीट में है हमारा कैश एट बैंक चालीस हज़ार का, सबसे नीचे आएगा बैलेंस शीट में, सबसे नीचे मतलब कैश इन हैंड से ऊपर। तो आ जाते हैं अपने बैलेंस शीट में और यहाँ पर हम लिख देंगे कैश विथ ट्रेडर्स बैंक, सीधा आउटर कॉलम में फिगर जो है वो बैठा देंगे। ओके, डिस्काउंट्स रिसीव्ड हमारा कितना है चौदह हज़ार नौ सौ पचास। क्या है ये हमारा इनकम है, हमको डिस्काउंट रिसीव हुई है। तो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के क्रेडिट साइड में यहाँ आ जाते हैं डिस्काउंट रिसीव, थोड़ा सा स्पेस एडजस्टमेंट के लिए हमने छोड़ दिया, सीधा आउटर कॉलम में इसमें लिख देंगे कोई एडजस्टमेंट इसमें नहीं थी। इन्वेस्टमेंट्स एट फाइव परसेंट ऑन एक चार दो हज़ार उन्नीस पच्चीस हज़ार के हैं, investments at the rate of five percent, तो इसको बैलेंस शीट के एसेट साइड में लिख देंगे, यहाँ लिख देते हैं इन्वेस्टमेंट्स, ये सीधा आउटर कॉलम में हमने फिगर लिख दिया इन्वेस्टमेंट्स पाँच परसेंट। फर्नीचर जो है एक चार दो हज़ार उन्नीस को नौ हज़ार है, लेकिन इसमें दो एडजस्टमेंट्स हैं, तो फर्नीचर कहाँ है हमारा एक चार दो हज़ार उन्नीस को ये हमारा नौ हज़ार है, दो एडजस्टमेंट्स हैं, ओके, इसलिए इंटरनल कॉलम में लिखा है। डिस्काउंट अलाउड देखो एक्सपेंस है अपना सैंतीस हज़ार सात सौ रुपये, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में जाएगा, तो डिस्काउंट अलाउड यहाँ पर लिख देंगे सैंतीस हज़ार सात सौ, ठीक है। अच्छा, इसके बाद जनरल एक्सपेंसेस जो है वो है अपना उन्नीस हज़ार छः सौ का। जनरल एक्सपेंसेस कितने का है, उन्नीस हज़ार छः सौ का, तो इसको भी प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के यहाँ पर डेबिट साइड में लिख देंगे। तो ये है जनरल एक्सपेंसेस उन्नीस हज़ार छः सौ। एक्चुअली पावर चली गई है इसलिए मैंने अपना वेबकैम जो है वो बंद कर दिया है, ठीक है ना, तो थोड़ी देर के लिए बेयर करना, पावर आएगी तो मैं वेबकैम फिर से ऑन कर दूंगा। ऑडिट फीस, ऑडिट फीस देखो पैंतीस सौ का है, ये प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड में आएगा, तो ऑडिट फीस भी यहाँ पर लिख दिया। सारे इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस एक एक करके लिखते चले जा रहे हैं, कोई भी इसमें एडजस्टमेंट्स नहीं है। फायर इंश्योरेंस प्रीमियम तीन हज़ार का है, इसमें भी कोई एडजस्टमेंट नहीं है हमारा, तो आ जाओ यहाँ पर फायर इंश्योरेंस प्रीमियम भी हम लिख देते हैं, ठीक है, लिख दिया।
इसके बाद इस साइड में क्या बचा है, ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस। ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस हमारा ग्यारह हज़ार छः सौ पचास रुपये का है, तो ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस को भी लिख दो यहाँ पर ग्यारह हज़ार छः सौ पचास रुपया। उसके बाद पोस्टेज एंड टेलीग्राम चार हज़ार तीन सौ पचास रुपया। भर भर के इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस जो है ना इन्होंने दे रखे हैं क्वेश्चन में। चलो ये भी लिख दिया। कैश इन हैंड, ये बैलेंस शीट के बिल्कुल नीचे आएगा, कैश इन हैंड। आ जाते हैं बैलेंस शीट में, आ, ये कैश एट बैंक के नीचे यहाँ पर लिख देते हैं कैश इन हैंड, और ये अमाउंट सीधा आउटर कॉलम में उन्नीस सौ रुपये। ओके, अब देखो deposits at ten percent as on एक चार दो हज़ार उन्नीस, ओपनिंग डेट पे एक लाख पचास हज़ार हमारा डिपॉजिट्स था, तो बैलेंस शीट में एक बार लिख लेते हैं, ये यहाँ पर ही लिख लेते हैं एक लाख पचास हज़ार, ठीक है। ड्राइंग्स जो है पचास हज़ार, ये बैलेंस शीट में कैपिटल से माइनस होके लिखाता है, तो कैपिटल हमने ऑलरेडी लिख रखी है, अब उससे ड्राइंग्स जो है हमको माइनस करनी है, तो यहाँ पर हम लेस ड्राइंग्स कर देंगे पचास हज़ार रुपये। ओके, तो सारे आइटम्स को हमने प्लॉट कर लिया है, अब सिर्फ हमको एडजस्टमेंट्स को देखना है। तो पहला एडजस्टमेंट जो है हमारा वो था क्लोजिंग स्टॉक का। तो क्लोजिंग स्टॉक जो है वो कितना बोला है, three lakh ninety three thousand. तो इसको एक बार बैठा लेते हैं, ठीक है ना। क्लोजिंग स्टॉक को कहाँ पर आएगा, ट्रेडिंग अकाउंट जो है हमारा उसमें यहाँ पर क्लोजिंग स्टॉक जो है इसको सीधे आउटर कॉलम में लिख देंगे थ्री लाख नाइन्टी थ्री थाउजेंड। और हमारा बैलेंस शीट जो है इसमें डेटर्स के ऊपर आप क्लोजिंग स्टॉक यहाँ पर लिख देते हैं थ्री लाख नाइन्टी थ्री थाउजेंड, ठीक है। तो दोनों जगह पर जहाँ जहाँ भी एडजस्टमेंट्स की देखो एक से ज़्यादा जगह पर पोस्टिंग होती है, तो जहाँ पर भी आपको करना है एक एडजस्टमेंट को पकड़ो, पूरा खत्म करो और उसके बाद आगे बढ़ो, ठीक है। ये हो गया हमारा। अब यहाँ पर देखो एक बात लिखी थी कि this includes goods returned by customer on thirty first March दो हज़ार बीस to the value of पंद्रह हज़ार for which no entry has been passed in the books. अब ये जो गुड्स रिटर्न है इसकी एंट्री क्या होगी, एंट्री मैं आपको बताता हूँ। एंट्री हुई होगी सेल्स रिटर्न अकाउंट डेबिट पंद्रह हज़ार। एक्चुअली एंट्री होनी चाहिए, एंट्री तो बुक्स में हुई नहीं है, एंट्री होनी चाहिए ये टू डेटर्स अकाउंट, यानी कि डेटर्स भी कमेंगे, डेटर्स का डेबिट बैलेंस होता है, डेटर्स को आप क्रेडिट कर रहे हैं और सेल्स रिटर्न हो रही है तो सेल्स रिटर्न को डेबिट कर रहे हो। तो ये एक और सेल्स रिटर्न है जिसका एंट्री नहीं हुआ था, तो ये पंद्रह हज़ार हमको सेल्स से माइनस करना पड़ेगा और डेटर से भी पंद्रह हज़ार हमको माइनस करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलो आ जाते हैं अपने क्वेश्चन में। यहाँ पर जो हमारा सेल्स है, सेल्स का है, यहाँ से फर्दर सेल्स रिटर्न जो है उसको माइनस करना पड़ेगा, तो रिटर्न्स not entered बोल के हम पंद्रह हज़ार और माइनस कर देंगे और फाइनल फिगर आउटर कॉलम में लिख देंगे, क्योंकि और कोई एडजस्टमेंट सेल्स हमारी है नहीं। अब बैलेंस शीट में आ जाओ, बैलेंस शीट में जो हमारा डेटर्स है इससे आप यहाँ पर less sales returns not entered बोल के पंद्रह हज़ार माइनस कर दो, ठीक है। अब चलो क्वेश्चन में वापस आते हैं। ये पहला एडजस्टमेंट हमारा हो गया कंप्लीट। अब दूसरा है purchases include furniture purchased on first January दो हज़ार बीस फॉर रुपीज टेन थाउजेंड।
क्या लिखा है, परचेजेस में फर्नीचर परचेज किया है 1 जनवरी 2020 को 10,000 का, वो घुसा हुआ है। तो परचेज जो अकाउंट आपने बनाई है वहां से माइनस करना पड़ेगा, क्योंकि परचेज में आपका फर्नीचर का एक परचेज घुसा हुआ है 10,000 का। तो यहाँ पर ट्रेडिंग अकाउंट में आते हैं, देखो परचेज से लेस यहाँ पर आपको करना होगा, परचेज ऑफ फर्नीचर अमाउंट है 10,000 और फाइनल आउटर कॉलम में फिगर लिख दो। और फर्नीचर में जो आपने परचेज किया था ये तो फर्नीचर में ऐड करना पड़ेगा आपको, परचेज में घुसा हुआ था तो यहाँ पर कर दिया हमने फर्नीचर परचेज ऑन 1 जनवरी 2020 10,000 अमाउंट ऐड कर दिया। अभी आउटर कॉलम में नहीं लिखेंगे क्योंकि डेप्रिसिएशन भी फर्नीचर पे लगाना है, ठीक है। आ, उसके बाद यहाँ पर थर्ड में आ जाते हैं, सेकंड तो हो गया हमारा। Depreciation should be provided on furniture at ten percent per annum. अब डेप्रिसिएशन फर्नीचर पे हमको लगानी है टेन परसेंट पर एनम पे, तो इसके लिए क्या होगा मैं आपको थोड़ा सा रफ में बता देता हूं। देखो ये एक टाइमलाइन है, मान लो मैंने बना ली, ठीक है। यहाँ पर मान लो ये फर्स्ट जनवरी है, एक एक दो हज़ार बीस, ये है इकतीस मार्च दो हज़ार बीस और ये है एक चार उन्नीस, ठीक है। अब यहाँ पर फर्नीचर की वैल्यू थी नौ हज़ार, यहाँ पर आपने और दस हज़ार का फर्नीचर खरीदा तो अंत में आपकी वैल्यू हो गई उन्नीस हज़ार, ठीक है। अब डेप्रिसिएशन कैसे लगाएंगे, देखो ये जो नौ हज़ार का फर्नीचर है इस पे तो फुल ईयर का डेप्रिसिएशन लगेगा, ठीक है, पूरा बारह महीने का। लेकिन ये जो दस हज़ार का है आपका, ये तो आपने फर्स्ट जनवरी को खरीदा, यानी कि यहाँ पर तो ये सिर्फ तीन महीने के लिए था, तो इस पे आपको तीन महीने का डेप्रिसिएशन लगाना होगा। तो डेप्रिसिएशन हमारी कितनी आएगी, मैं कैलकुलेट करके बता देता हूँ आपको। दस, सॉरी यहाँ पर नौ हज़ार इंटू ट्वेल्व परसेंट, कितना परसेंट है एक बार देख लेते हैं, टेन परसेंट है, सॉरी ट्वेल्व परसेंट नहीं है, यहाँ पर इंटू टेन परसेंट जो है तो यह आ गया आपका नौ सौ रुपया, क्योंकि यह पूरा साल का लगाना है तो हमने पूरा टेन परसेंट लगा दिया। और यहाँ पर दस हज़ार जो है इंटू आपको ten percent into three by twelve करना है, क्योंकि सिर्फ तीन महीने का लगाना है, ठीक है। तो ये शायद से आपका दो सौ पचास रुपया आएगा, तो आपका ग्यारह सौ पचास रुपया डेप्रिसिएशन आएगा। अब इसको प्रॉपर वर्किंग नोट में कैसे दिखाना है वो मैं आपको दिखा देता हूँ, आ जाओ मेरे साथ। यहाँ पर जो है हमारा ये देखो वर्किंग नोट नंबर वन ऐसे आप लिखोगे, ठीक है। अब इसके नीचे आप लिखोगे यहाँ पर calculation of depreciation on furniture, ठीक है। अब डेप्रिसिएशन ऑन ओपनिंग बैलेंस जो है ऑफ फर्नीचर, ये आपका आएगा कितना, नौ सौ रुपया। ये मैंने आपको दिखा दिया नौ हज़ार इंटू टेन परसेंट। अब इसके बाद आपका जो है depreciation on furniture purchased on एक एक दो हज़ार बीस, ये होगा ten thousand into ten percent into three by twelve, तो ये आपका जो है टोटल डिप्रिसिएशन ग्यारह सौ पचास रुपया आ जाएगा। ओके, इस पर कोई भी घबराने की बात नहीं है। तो ऐसे ही हमको वर्किंग नोट जो है दिखानी है। तो अब इस डेप्रिसिएशन को हम क्या करेंगे, यहाँ पर फर्नीचर से माइनस करके दिखाएंगे। तो यहाँ पर लेस डेप्रिसिएशन वर्किंग नोट वन हमने लिख दिया है, अमाउंट दे दो ग्यारह सौ पचास, आउटर कॉलम में फिगर जो है फर्नीचर की वो लिख दो, और पीएल अकाउंट के डेबिट साइड में डेप्रिसिएशन ऑन फर्नीचर जो है यहाँ पर आ जाएगा और यहाँ पर अमाउंट जो है ग्यारह सौ पचास रुपये लिख दो। तो ये एडजस्टमेंट हमने कर दिया, डेप्रिसिएशन वाली हो गई। अब loan account from Dena bank in the books of Ganguly appears as follows. तो लोन अकाउंट दिखा दिया, ये क्यों दिखाया, ताकि आप इंटरेस्ट ठीक से कैलकुलेट कर पाओ। तो एक बार चलो देना बैंक के जो लोन पे इंटरेस्ट है उसको कैलकुलेट कर लेते हैं। सिंपल सा क्या होगा बताओ, पचास हज़ार के ऊपर आपका बारह परसेंट का लोन है, देखो यहाँ पर लोन में लिखा हुआ है, ये रहा बारह परसेंट इंटरेस्ट है। तो ये जो पचास हज़ार का आपका लोन है, पचास हज़ार आपने ओपनिंग डेट पे लिया था और अंत डेट में आपने फिर पचास हज़ार लिया, तो लास्ट डेट में आपने जो पचास हज़ार लिया इस पे तो कोई इंटरेस्ट नहीं बनेगा ना, आपने लास्ट दिन में यह पैसा उठाया तो इस साल में तो कोई इंटरेस्ट नहीं बनेगा। ओपनिंग जो बैलेंस था उसी पे पूरे साल का इंटरेस्ट बनेगा। तो इंटरेस्ट कितना होगा, पचास हज़ार into twelve percent equal to कितना आता है, तीन हज़ार रुपये है शायद, नहीं पचास हज़ार इंटू ट्वेल्व परसेंट छः हज़ार रुपये, ठीक है। तो ये हो गया हमारा छः हज़ार रुपये हमारा इंटरेस्ट जो है वो आएगा। अब इससे रिलेटेड वर्किंग नोट भी हम करेंगे, ठीक है, उसको एक बार हम देखेंगे। अच्छा चलो हम देख ही लेते हैं, उसको पहले ही कर लेते हैं, ये मैंने बना के ही रखी है, ठीक है। ये देखो working note number two, interest on loan from Dena bank. तो यहाँ पर interest on opening balance of loan जो है ये आपका आ जाएगा छः हज़ार रुपया, ठीक है, मैंने आपको दिखा दिया कैसे। उसके बाद interest on additional loan taken जो है वो आपका जीरो आएगा, तो आपका टोटल इंटरेस्ट कितना आ गया साल भर का, छः हज़ार, ठीक है। अब यहाँ पर क्वेश्चन में एक बार वापस आना, क्वेश्चन में एक बार वापस आएंगे, देखो यहाँ पर एक बार फिफ्थ पॉइंट को थोड़ा सा स्किप करते हैं, ठीक है। सिक्स्थ पॉइंट में देखो क्या लिखा है, interest paid include rupees three thousand paid to Dena bank. आपने जो देना बैंक को इंटरेस्ट पे किया है आ, उसमें तीन हज़ार पे हो गए, तो इंटरेस्ट पेड का फिगर जो है हमारा कितना दिखा रहा है, इंटरेस्ट पेड का फिगर दिखा रहा है चार हज़ार पाँच सौ, ठीक है। यहाँ पर देखो चार हज़ार पाँच सौ दिखा रहा है। अब इस चार हज़ार पाँच सौ में एक बार दिखा देता हूँ, इंटरेस्ट पेड का फिगर हमको दिखा रहा है चार हज़ार पाँच सौ, ठीक है ना। इसमें हमारा तीन हज़ार देना बैंक को पे किया है और बाकी पंद्रह सौ रुपया किसी और कारण से हमने कोई इंटरेस्ट पे किया होगा जिससे हमको अभी मतलब नहीं है। हमको मतलब है तीन हज़ार रुपया देना बैंक का हमने इंटरेस्ट पे किया है, लेकिन देना बैंक का इंटरेस्ट कितना बनता है छः हज़ार, और उससे हमने पे कर रखा है सिर्फ तीन हज़ार, ठीक है। तो तीन हज़ार हमारा आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट हो जाएगा, है कि नहीं। तो इसका हमको अकाउंटिंग करना पड़ेगा क्योंकि क्वेश्चन में ऐसा बोल दिया है कि provide for interest payable to Dena bank, ठीक है। तो आ जाता है क्वेश्चन में। यहाँ पर देखो आपका जो सिक्स्थ पॉइंट था, interest paid include three thousand paid to Dena bank, इसको अब अपने वर्किंग नोट में हमको थोड़ा सा यूज करना है। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे, interest paid to Dena bank during the year तीन हज़ार रुपया, तो हमारा आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट ऑन लोन कितना आ जाएगा, तीन हज़ार रुपया। तो ये वाला जो आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट ऑन लोन है इसको हमको क्वेश्चन में दिखाना पड़ेगा। तो यहाँ पर इंटरेस्ट पेड जो है ना, इसमें आपको ऐड करना पड़ेगा आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट, ये वर्किंग नंबर टू, और ये तीन हज़ार रुपये करके आपका आउटर कॉलम में सात हज़ार पाँच सौ रुपया जो है वो आ जाएगा। और लोन फ्रॉम जो देना बैंक है इसमें आपको ऐड आउटस्टैंडिंग इंटरेस्ट करना पड़ेगा तीन हज़ार, आउटर कॉलम में आपका लोन जो हो जाएगा वो एक लाख तीन हज़ार हो जाएगा, क्योंकि एक लाख रुपए बैंक को तो देने हैं एज लोन और तीन हज़ार रुपये हमको एज इंटरेस्ट बैंक को देने हैं, तो टोटल अब पेबल हो गया एक लाख तीन हज़ार। ठीक है, ओके चलो अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं हमारा क्वेश्चन में। ये तो हमने कर लिया, अब एक ये वाला जो छूटा हुआ था उसको देख लेते हैं। Sundry debtors include rupees twenty thousand due from Robert and sundry creditors include ten thousand due from him. अब इसके बारे में थोड़ा सा समझना, थोड़ा सा डिटेल्स में आपको समझा देता हूँ, क्योंकि इस एडजस्टमेंट की डिस्कशन मैंने अपने एडजस्टमेंट वाले लेक्चर्स में नहीं की है। इसको बोलते हैं म्यूचुअल डेटर्स एंड क्रेडिटर्स। ठीक है, म्यूचुअल डेटर्स एंड क्रेडिटर्स। अब मान लो ये आपका बिजनेस है और ये एक बंदा है राम, रॉबर्ट ही है, चलो रॉबर्ट क्वेश्चन में नाम है तो रॉबर्ट नाम ले लेते हैं। अब ये रॉबर्ट जो है ना, ये आपका डेटर भी है और ये आपका क्रेडिटर भी है। ठीक है, डी आर मतलब डेबिट हो जाता है, मैं ठीक से लिख देता हूँ। ये है आपका डेटर और ये आपका क्रेडिटर। मान लो कि इसने आपसे कुछ सामान खरीदा है और ये आपको कुछ सामान सप्लाई भी किया है, तो आपको ये क्रेडिटर है आपका दस हज़ार का और डेटर है आपका बीस हज़ार का। आप क्या करोगे, दोनों को नेट ऑफ कर दोगे। तो देखो आपको उससे बीस हज़ार रुपये लेने हैं, आपको उससे बीस हज़ार रुपये लेने हैं और आपको उसको दस हज़ार रुपये देने हैं, तो आप नेट में क्या करोगे, उससे दस हज़ार लोगे। ठीक है ना, तो क्रेडिटर जो है आपका लाइबिलिटी दस हज़ार पेमेंट का, वो तो अब खत्म हो गया। एक बार ठीक से यहाँ पर लिखता हूँ, डेटर और क्रेडिटर मानना इसको। ठीक है, आपको उससे लेने कितने हैं, बीस हज़ार, और आपको उसको देने कितने हैं, दस हज़ार। तो आप क्या करोगे, दस हज़ार दे के बीस हज़ार थोड़ी ना लोगे, आप उससे क्या करोगे, सीधा सीधा दस हज़ार ले लोगे। वो कैसे हमने अचीव किया, इन दोनों में से जो भी कम अमाउंट है, इन दोनों में से जो भी कम अमाउंट है उसको आप दोनों से माइनस कर दो। ठीक है, तो क्या होगा, आपका क्रेडिटर वाला पार्ट जो है रॉबर्ट का वो खत्म हो जाएगा, डेटर वाले पार्ट में दस हज़ार पड़ा रह जाएगा। तो सिंपल सा मतलब है कि ये दोनों कट कुटा के आपको सीधा उससे दस हज़ार रुपये लेने हैं। तो अपने बैलेंस शीट में भी ना हमको वैसे ही दिखाना पड़ता है, हम एक बार डेटर एक बार क्रेडिटर अगर दिखा दें तो प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन जो है वो नहीं होती है, क्योंकि सेम बंदा है तो आपको उसका हिसाब जो है वो एडजस्ट करके बुक्स में दिखाना पड़ेगा। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, डेटर और क्रेडिटर जो म्यूचुअल अमाउंट्स है उसमें से जो भी छोटा अमाउंट है ना, उस छोटे अमाउंट को हम डेटर और क्रेडिटर दोनों से माइनस कर देंगे। तो यहाँ पर क्वेश्चन में आ जाते हैं, क्या लिखा है रॉबर्ट से, बीस हज़ार हमको लेने हैं उससे और दस हज़ार देना है। तो इसको क्वेश्चन में कैसे करेंगे, देखो सन्ड्री क्रेडिटर्स से लेस कर देना म्यूचुअल डेटर्स एंड क्रेडिटर्स, और यहाँ पर दस हज़ार में माइनस करना है, जो कि दोनों में शॉर्ट अमाउंट है उसको माइनस करना है, तो सिक्सटी फोर थाउजेंड आ गया। और डेटर्स से भी आपको दस हज़ार माइनस करना है, ठीक है। तो डेटर्स में भी प्रोविजन वाला एडजस्टमेंट बाकी है, इसलिए इसको अभी आउटर कॉलम में हम नहीं लिख रहे हैं। तो ये वाला भी हमने कर दिया। चलो अब सेवेंथ पॉइंट में आओ, interest received represent one thousand from sundry debtors and balance on investments and deposits. इसको भी एक बार समझा देता हूँ। यहाँ देखो इंटरेस्ट रिसीव्ड, इसकी फिगर हमको बैलेंसेस में दी हुई है सात हज़ार दो सौ पचास। इससे हमने डेटर्स से रिसीव किया है, डेटर्स से रिसीव किया है एक हज़ार का इंटरेस्ट। तो छः हज़ार दो सौ पचास का इंटरेस्ट जो है हमने किससे रिसीव किया है, डिपॉजिट्स एंड इन्वेस्टमेंट से हमने छः हज़ार दो सौ पचास का इंटरेस्ट जो है वो रिसीव किया है। इतना याद रखना। तो टोटल हमारा डिपॉजिट्स एंड इन्वेस्टमेंट्स पे कितना इंटरेस्ट बनता है, देखो डिपॉजिट्स हमारे कितने के हैं, क्वेश्चन एक बार देखो। डिपॉजिट्स है हमारा एक लाख पचास हज़ार का और उस पर टेन परसेंट इंटरेस्ट बनता है, ठीक है। तो डिपॉजिट्स को एक बार देखते हैं, एक लाख पचास हज़ार इंटू टेन परसेंट, तो ये आ गया हमारा पंद्रह हज़ार, ठीक है। और हमारा इन्वेस्टमेंट जो है वो कहाँ लिखा हुआ था, इन्वेस्टमेंट ये रहा। इन्वेस्टमेंट हमारा कितने का है, पच्चीस हज़ार का, और उस पर पाँच परसेंट इंटरेस्ट बनता है। तो आ जाओ यहाँ पर इन्वेस्टमेंट है हमारा पच्चीस हज़ार इंटू पाँच परसेंट, तो ये बारह सौ पचास का हो गया, ठीक है। तो पंद्रह हज़ार प्लस बारह सौ पचास ये हो गया सोलह हज़ार दो सौ पचास। इसमें से हमने इंटरेस्ट ऑलरेडी रिसीव कितना कर लिया, छः हज़ार दो सौ पचास, जो कि यहाँ पर मैंने आपको निकाल के दिखा दिया। तो ये सोलह हज़ार दो सौ पचास हमारा इंटरेस्ट ड्यू बनता है, हमने कमाया इतना है साल में, रिसीव किया छः हज़ार दो सौ पचास, तो हमारा दस हज़ार का इंटरेस्ट अभी भी अक्रू हो गया पर हमको मिला नहीं है। Interest accrued but not received, ठीक है, यहाँ लिख देता हूँ interest accrued but not received. इसकी हमको अकाउंटिंग करनी पड़ेगी। तो ये हमारा एक ऐसा इनकम है जो हमने कमा तो लिया पर हमको मिला नहीं। तो एक तो ये प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के इनकम जो है क्रेडिट साइड में आ जाएगा। तो इसको एक बार प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में चलते हैं, अपना इंटरेस्ट रिसीव्ड में ऐड करना पड़ेगा इसको। इंटरेस्ट हमने कमा लिया पर अभी तक मिला नहीं, कितने का हमारा दस हज़ार का, ठीक है। तो टोटल इंटरेस्ट हमारा कितना हो गया, सत्रह हज़ार दो सौ पचास। अभी सत्रह हज़ार दो सौ पचास का ब्रेकअप क्या है, सोलह हज़ार दो सौ पचास जो है वो आपका डिपॉजिट्स एंड इन्वेस्टमेंट्स जो है वहाँ से आ रही हैं, और एक हज़ार आपका डेटा से आ रहा है। तो टोटल सत्रह हज़ार दो सौ पचास का इंटरेस्ट आपका इस साल का बनता है। अब ये जो अक्रूड इंटरेस्ट है हमारा, ये हमारा एसेट भी होगा, यहाँ दिखा देते हैं accrued interest on investments and deposits, ये हमारा दस हज़ार का आउटर कॉलम में सीधा लिख दिया, ठीक है ना। इसके लिए हमने एक वर्किंग नोट भी बनाई है, मैं आपको दिखाता हूँ। ये रहा working note, interest on investments and deposits. अब यहाँ पर देखो इंटरेस्ट ऑन इन्वेस्टमेंट जो है आपका 1250 आ गया, इंटरेस्ट ऑन डिपॉजिट्स जो है आपका 15,000 आ गया, total interest on investments and deposits for full year आपका आ गया 16,250। अब यहाँ पर interest receive during the year as per trial balance जो है हमारा 7,250 है। अब इसमें से आपको less interest received from sundry debtors कर लोगे तो आपका आ जाएगा interest receive during the year from investments and deposits, जैसा कि मैंने आपको करके ऑलरेडी दिखा दिया, ठीक है ना। अब यहाँ पर से आपको मिल जाएगा कि आपका अक्रूड इंटरेस्ट जो है, जो डिपॉजिट्स एंड इन्वेस्टमेंट्स पे आपको कितना अभी तक रिसीव नहीं हुआ पर आपने अर्न कर लिया, तो वो होगा 16,250 माइनस 6,250 यानी कि 10,000। तो ये प्रॉपर वर्किंग नोट का ऐसे आपको दिखाना पड़ता है, ठीक है। ये आप एक बार देख लो, चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लो। अब चलो ऊपर चलते हैं। हमारा क्वेश्चन में तो हमने इसका इफेक्ट जो है वो दे दिया है, तो यहाँ पर हम लिख देंगे वर्किंग नोट नंबर 3। पावर आ गई है, वेबकैम ऑन कर देता हूँ। अब यहाँ पर एडजस्टमेंट्स में आगे बढ़ते हैं। कहाँ तक हमारा हो गया, ये हमने जो है ये वाला कर लिया, provide for interest payable to Dena bank and interest receivable on investment and deposit, ये हमने कर लिया है। Make provision for doubtful debts at 5%, ये सिर्फ बाकी है। तो हमारा सन्ड्री डेटर्स का जो क्लोजिंग बैलेंस है उस पर डाउटफुल डेट्स का 5% प्रोविजन लेना है, सिंपल, इसमें ज़्यादा कुछ हमको करना है नहीं, ठीक है ना, बिल्कुल सिंपल है। क्योंकि प्रोविजन की हमारी कोई ओपनिंग बैलेंस नहीं दी हुई थी, इसलिए हमको कोई अकाउंट बनाने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पर। तो आ जाओ देख लेते हैं इसको भी। आ, अपना जो सन्ड्री डेटर्स है इसका बैलेंस कितना आया, 1,20,000 से 15,000 और 10,000 घटा दो, ये आ जाएगा 95,000। तो 95,000 पे 5% ये हो जाएगा 4,750। तो यहाँ पर आपको लिखना है less provision for doubtful debt 4,750, सीधा आउटर कॉलम में डेटर्स का फिगर 90,250 रुपया, और यही प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स हमारा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में आ जाएगा, और यहाँ पर हम लिख देंगे 4,750। तो सारे एडजस्टमेंट्स जो हैं वो हमने दे दिए हैं। अब हमको कैलकुलेट करना है ग्रॉस प्रॉफिट। तो यहाँ पर टोटल जो है 17,83,000, इसी टोटल को यहाँ लिख लेते हैं, और यहाँ पर जो हमारा बैलेंसिंग फिगर आएगा वो होगा 2,79,500, और ये हमारा ग्रॉस प्रॉफिट है जो कि ट्रांसफ़र होगा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में। अब यहाँ पर आप ग्रॉस प्रॉफिट को लेके आ जाओ 2,79,500, ठीक है। अब इन सारे आइटम्स को ऐड करके आपका इधर का टोटल जो है वो आ जाएगा 3,11,700, और उसमें से आप ये सारे आइटम्स को घटा दोगे तो अच्छा एक बार टोटल को इधर लिख लेते हैं, ये टोटल इधर हो जाएगा 3,11,700। अब इनसे आप सारे आइटम्स को यहाँ पर घटा लोगे तो आपका फिगर आएगा 70,500, जो कि आपका है नेट प्रॉफिट, और ये कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगा, ठीक है। अब कैपिटल अकाउंट में आप यहाँ पर ऐड कर दो नेट प्रॉफिट 70,500, आउटर कॉलम में आपका 5,61,000 आ गया। अब बैलेंस शीट का टोटल जो है उसको लगाते हैं, बैलेंस शीट का टोटल लगाते हैं यहाँ पर लाइबिलिटी साइड का टोटल जो है seven lakh twenty eight thousand. यहाँ पर हमको अमाउंट अमाउंट, यहाँ लाइबिलिटीज़ लिखना है, यहाँ एसेट्स, यहाँ अमाउंट अमाउंट लिखना है, ये मैंने लिखा नहीं था, ठीक है। सात लाख अट्ठाईस हज़ार और इधर एसेट साइड का भी सब आइटम्स का अगर आप टोटल लगाओगे तो आपका सात लाख अट्ठाईस हज़ार ही आएगा। तो ये प्रॉब्लम भी हमने कर ली, काफ़ी अच्छा सा प्रॉब्लम था, इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम था। आशा करता हूँ कि आपको ये प्रॉब्लम जो है वो अच्छा लगा होगा, ठीक है। अब अगले लेक्चर से हम जो है थोड़ा सा पास्ट ईयर क्वेश्चंस को देखने की कोशिश करेंगे कि एग्जाम में कैसा क्वेश्चन आता है, और उसके बाद मैं Final Accounts का टॉपिक जो है उसको ख़त्म कर दूंगा। यहाँ पर जितने भी ट्रू फॉल्स और एमसीक्यूज दिए हुए हैं ना, ये सब आप खुद से एक बार बना लेना, ठीक है, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, क्योंकि ऐसा एक दो मार्क्स का ट्रू फॉल्स जो है आपका आ जाएगा। आंसर जो है आपका यहाँ पर दिया ही हुआ रहता है मैट में, तो बहुत ज़्यादा डिफिकल्टी आपको नहीं होगी। फिर भी अगर कोई चीज़ को समझने में आपको मुश्किल हो रही है, डिफिकल्टी हो रही है अगर, तो आप मेरे से टेलीग्राम के ग्रुप में पूछ लेना, मैं आपको आंसर बता दूंगा, ठीक है ना। एक्सप्लेनेशन अगर मेरे बस में होगा तो मैं दे दूंगा। तो इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आशा करता हूं कि आपको ये जो चीज़ मैंने आपको बताई है, जो पढ़ाया है, वो समझ में आया होगा। अगर आपको समझ में आया तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब करना। और जो भी इलस्ट्रेशंस मैंने इस चैप्टर में कवर नहीं किए हैं, जो भी क्वेश्चंस मैंने इस चैप्टर में कवर नहीं किए हैं, सारे आप खुद से एज अ होमवर्क है खुद प्रैक्टिस करना, क्योंकि सेल्फ स्टडी जो है वो सेल्फ डेवलपमेंट के लिए बेस्ट मेडिसिन है, ठीक है। आपको कोई भी टीचर हर चीज़ सिखा नहीं सकता जब तक आप खुद उस पर काम नहीं करोगे। तो सारी चीज़ें आप खुद से कवर करना, जहाँ भी प्रॉब्लम होगी मैं हूँ, मेरे से पूछ लेना, ठीक है। तो इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।